सब्सक्राइब करते हैं तो यह अर्थ है मालो और अर्थ के नॉर्थ पॉल के ओपर जब अब्जेक्ट रखते हैं तो उसका वेट कितना आता है अगर सब्सक्राइब करेंगे तो अब इसी अब्जेक्ट को हम जिस्टेशनल सटलाइट पर रखेंगे तो जिए इस यहां पर सेटलाइट और वहां पर रखाए तो जियो स्टेशनल सटलाइट का एर्थ के सरफस से हैड कितना होता है यह इतना हीट पर होता है ताकि इसका ताइम периo । लिए लग। सहीन होता है यह डी corr two about two qu expressed में रहता है तो अपना फ़ैस को रह रहता है okay । तो इसका वेट क्या होगा तो वेट मानए व होता है तो फोर्मुला सेब में लगएगा gm m upon दिस्टेंने distance between them distance में एक लए तो एक स्क्टायर ऐगा तो यहाँ पर X कै Hah आएगा देखो सेंटर से उस उब्जेक काठ डिस्टेंस से से सेंटर सेंस से सरफेस है और यह आ रहे होगे हो एक्पन एच प्लस आलिपसे थे हैं h plus r का whole square right इस equation में से मैं r को common लेता हूं तो r को common लेता हूं तो यह आजाएगा g small m upon r square यह आजाएगा मेरा h by r plus 1 का whole square right अब यह term के g mm upon r square यह आपका north pole पर जो weight है वो है तो यहां पर weight अपन निकाल रहे है satellite के अंदर तो कितना जाएगा वो 10 by h plus h by r h कितना है 36,000 km right okay और sorry 3 0 आएगे और r किया है r आपका radius of earth कितना होता है 6400 km तो km km cancel out हो जाएगा तो 6400 plus 1 का whole square okay इसको solve करते तो यह आएगा 10 यह आएगा 5.625 plus 1 का whole square यह नि 10 by 6.625 का whole square और इसको square करेंगे तो क्या है 10 by 43.89 0.227 यानि एप्रोक्स कर देंगे तो 0.23 newton यानि कि satellite के अंदर रखेंगे उस object को तो कितना वेट आएगा 0.23 newton 0.23 newton